साथियों नमस्कार। आज अश्विनी माह की पंचमी, कृष्ण पक्ष की पंचमी है और प्रतिपक्ष चल रहा है, यानी हम अपने पूर्वजों को आज याद करेंगे, उनको श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। भारतीय संस्कृति में ये संस्कार पंद्रह दिन चलते हैं और इनको बड़े दिन, गरु दिन आदि नामों से जाना जाता है। ये आदि और अनादि काल से चलता चला आ रहा है। वास्तव में ये एक पूरी तरह से प्रकृति को समर्पित है ये कार्य। और यदि आप इसकी गहराई में अगर आप इसका विवेचन करेंगे तो आप पाएंगे कि ये प्रकृति प्रदत्त पूरी कार्रवाई है। इस पूरी कार्रवाई में हम दो कार्य विशेष रूप से करते हैं, एक तो जल का तर्पण और दूसरे वृक्षों में उसका समर्पण। शायद विशेषकर ये ऋतु परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन से इसका सीधा संबंध इस प्रक्रिया का जुड़ा हुआ है। वृक्ष पेड़ पौधों के संरक्षण संवर्धन के साथ ही विशेषकर इसमें बट वृक्ष, बरगद का विशेष महत्व है। पीपल, पाखर और बेल, ये चार वृक्षों का संरक्षण है। और ये यदि आप समीक्षा करेंगे तो पाएंगे कि ये चारों पौधे ही विशेष प्रकृति के और पर्यावरण के संरक्षण से इनका हर कार्य ओतप्रोत है। अच्छा, अब जीवों की अगर बात करें तो हम उन्हीं जीवों का संरक्षण करते हैं जो कि हमारे आसपास रहते हैं, जैसे गाय, कुत्ता, कौआ आदि ऐसे जानवरों का हम इस समय संरक्षण करते हैं और उनको भोजन और उनको तर्पण के पदार्थ जो भी होते हैं वो अर्पित करते हैं। आप अगर समस्त दुनिया के संस्कारों का, रीति रिवाजों और परंपराओं का सर्वेक्षण करें, अनुशीलन करें, तो आप पाएंगे कि ये दुनिया के हर समाज में किसी न किसी रूप में ये प्रथा चली आ रही है, परंपरा चली आ रही है कि अपने अपने पूर्वजों को सब लोग अपने अपने भांति से, अपने अपने रीति रिवाजों से मतलब एक विशेष समय पर याद करते हैं। कोई समाज अपने पूर्वजों को मोमबत्ती जलाकर याद करता है, कोई अगरबत्ती, धूप बत्ती जला के याद करता है, कोई काले कपड़े पहनकर याद करता है, कोई न्यू ईयर्स के प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप में उसी रूप में याद करता है। लेकिन करते सभी लोग हैं और करना भी चाहिए। भारतीय और सनातन व्यवस्था में जो हमारे त्यौहार हैं या जो हमारे इस तरह के आयोजन होते हैं, इनका एक प्राकृतिक जो गणित होता है, तिथि और नक्षत्र, और उसके आधार पर हम लोग इसका समय निश्चित करते हैं।
जिसका एक बहुत ही वैज्ञानिक और गणितीय उदाहरण मैं अभी आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। आज आश्विन मास की पंचमी है। पिछली पंचमी भाद्र पक्ष की थी, शुक्ल पक्ष की। उस दिन क्या था? उस दिन देखिए आपको बताएँ कि गणेश चतुर्थी के दिन हम गणेश जी की स्थापना करते हैं और पंचमी के दिन ऋषि पंचमी होती है। अब ऋषि पंचमी उसी दिन क्यों होती है? इसका एक विशेष प्राकृतिक और वैज्ञानिक महत्व है और खगोलीय और अंतरिक्ष की गणनाएँ जो आज भी निर्धारित हैं, वो उसी प्रसंग पर हैं जो प्रसंग मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए, दुनिया के नकारात्मक और समीक्षात्मक लोग भारतीय और सनातन व्यवस्था के जो त्यौहार होते हैं, उन सब पे प्रश्न चिन्ह उठा देते हैं, लेकिन वास्तव में वो उनके महत्व को नहीं समझ पा रहे हैं। और हम लोगों की कमी यह है कि हम अपने तथ्यों को उनसे उनको नहीं समझा पा रहे हैं। ये तो एक बहुत पुरानी कमी है सनातनियों की कि संकोची होते हैं, अपनी बात को दूसरे समाज के सामने वो रखते ही नहीं। जब बात अपनी रखोगे ही नहीं तो दूसरा आपके महत्व को या आपकी गुणशैली को कैसे समझेगा। जैसे मैं अभी आपको उदाहरण दे रहा हूँ जो दुनिया के आज आधुनिक विज्ञान का सबसे बड़ा उदाहरण है। जैसे दुनिया को आज रास्ता कौन दिखा रहा है? दुनिया को रास्ते दो चीज़ दिखाती है। देखिए, यदि आप समुद्र में या घनघोर जंगल में अगर आप भ्रमित हो जाएँ तो आपको रास्ता दो ही चीज़ दिखाएँगे। एक ध्रुव तारा, जिसको पोलो स्टार आज की भाषा में कहते हैं, ध्रुव तारा तो कम लोगों को मालूम है, पोलो स्टार ज़्यादा लोगों को मालूम है। दूसरा है सप्तऋषि मंडल। अच्छा, यदि सनातन और संस्कृत भाषा में आप सप्तऋषि मंडल कहेंगे तो इसका भाव स्पष्ट है कि ये सात ऋषि इसमें विराजमान हैं तारे के रूप में। मतलब भारत में प्राचीन काल से ये रहा कि यदि किसी ऋषि मुनि तपस्वी ने लोकहित में, जन कल्याण में, जनता के हितार्थ अगर कोई अच्छा श्रेष्ठ आविष्कार या कार्य या खोज या आयुर्वेदिक संबंधी कोई ज्ञान दिया है तो उसको सम्मान दिया गया है हमारी संस्कृति में। और उनको जैसे ध्रुव जी को ध्रुव स्टार बना दिया गया, ध्रुव न, मतलब उसी तरह से सप्त ऋषि मंडल को सप्त मंडल में, आकाश मंडल में आच्छादित किया गया है। लेकिन जब आप सप्तऋषि मंडल किसी को बताओगे नहीं, दुनिया को आप बताओगे नहीं, तो तो फिर वो वही जाना जाएगा अरसा मेजर, ग्रेट बेयर और बिग बेयर, बड़ा भालू, और चाइनीज भाषा में पेतेउ के नाम से वो दुनिया को में जाना जाएगा। क्योंकि सप्तऋषि मंडल को आप दुनिया में अपना महत्व दिखा ही नहीं पाए कि उसमें सात ऋषि कौन कौन से हैं। ये अभी अगर आप सभी सनातनी लोगों से पूछ लीजिए तो कुछ लोगों को छोड़ के बकाया लोग नहीं बता पाएँगे कि सही रूप से कि उसमें कौन कौन से ऋषि विराजमान हैं।
इसका मूल कारण क्या है कि जन जन में हमने उनके महत्व को नहीं बताया। बताइए, हम उसी उन्हीं ऋषियों की संतानें हैं। उन्हीं ऋषियों की मेहनत और परिश्रम से उपनिषद और वेद संकलित हुए और आज हम पढ़ते हैं उनको, पूरी दुनिया में हम उनका ज्ञान बका मतलब वो बांटते हैं कि सबसे बड़े ज्ञानी हम ही हैं, लेकिन जो ऋषि हैं उनकी हम याद नहीं कर पा रहे हैं, ना उनको दुनिया में स्थापित हम कर पाए। ऐसा नहीं है कि दुनिया में उन्हें नहीं पूछा जा रहा है, हाँ भारत में नहीं पूछा जा रहा है, दुनिया में उनके बारे में रिसर्चें हो रही हैं। उनकी पांडुलिपि, उनकी जो पुराने सूत्र थे वो सब अतिक्रमण होके अंग्रेज लोग ले गए, जर्मनी, अंग्रेज, क्योंकि आज थोड़ी, अरे मैक्स मूलर आज थोड़ी आया, मैगस्थनीज आज थोड़ी आया, जमाने हो गए। हाँ, जब दुनिया ने होश नहीं संभाला था तब मैगस्थनीज आ गया था और वो सारे ग्रंथों को ले गया था, इसकी कई चर्चाएँ भी हैं। उन्होंने तो उनको संकलित किया, उनको परिभाषित किया अपनी लैंग्वेज में और अपनी किताब का नाम दे दिया उन्होंने। हम, हमारे पूर्वज ये चालाकी को समझ ही नहीं पाए और अभी भी नहीं समझ पा रहे हैं, क्योंकि अब तो भाई 200-250 साल गुलाम रहे तो गुलामी का कुछ ना कुछ असर तो रहता ही रहता है। अब थोड़ा सा परिवर्तन आ रहा है कि हम अपनी पुरानी चीज़ों, धरोहर को पहचान रहे हैं। सत्य तो यही है कि जो हमारे पूर्वज हैं, जिनकी श्रृंखला या जिनकी श्रेणी सप्त ऋषियों तक जाती है या अन्य ऋषियों तक जाती है, जिन्होंने दुनिया को महान ज्ञान दिया है, यदि हमने उनकी विरासत को ठीक से नहीं संजोया और ठीक से सम्मान नहीं दिया अपने पूर्वजों को, तो आप ये समझिए कि आज के प्रतिस्पर्धात्मक युग में आप दुनिया में प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाएंगे। आज तक दुनिया ने कोई ऐसी नई खोज या नया आविष्कार नहीं किया जो हमारे पूर्वजों ने, हमारे मुनियों, तपस्वियों, हमारे पूर्वज, पूर्वज में आपके बाबा, दादा, दादी सब लोग आ जाते हैं, उन्होंने जो खोजें की, चाहे मेडिकल लाइन में, चाहे अंतरिक्ष लाइन में, चाहे खगोलीय लाइन में, उनके अलावा आज तक कोई नई चीज़ दुनिया नहीं ढूंढ पाई। अब इसका मैं बिल्कुल सटीक उदाहरण दे रहा हूँ कि सप्तमंडल ऋषि के जो तारे हैं सात, जो एकदम सही के निशान बनाते हैं अंतरिक्ष मंडल में, वो सिर्फ दो बार दिखाई देते हैं साल में। एक तो फरवरी के माह में जब होली पड़ती है एक, और दूसरे भाद्र पक्ष में जो आजकल का समय चल रहा है, ये पृत उसमें दिखाई देंगे और वो भी उत्तरी गोलार्ध में दिखाई देते हैं। वो चमकते उत्तरी गोलार्ध में है, दिखाई तो पूरी दुनिया में देते हैं, वो तो अलग बात है, लेकिन उत्तरी गोलार्ध में उनका बिल्कुल सही का निशान बनता है और जो सही का निशान बनता है उसी के सामने ध्रुव तारा है और दोनों चीज दोनों ही चिन्हों से या दोनों तारों से या स्टार से हम दिशा देखते हैं। दिशा का सही मापक जब आदमी समुद्र व जंगल के अथाह उसमें विस्मृत हो जाता है और बाई the वे उसके पास कंपास नहीं है, तो फिर दिशा सूचक के रूप में या कंपास का निर्माण तो अभी हुआ, ये तो हम प्राचीन से प्राचीन बात बता रहे हैं। जब नाविकों के पास कोई यांत्रिकी चीज़ नहीं हुआ करती थी और समुद्र में वो विस्मृत हो जाते थे, तब सप्तऋषि मंडल और ध्रुव तारा ही उनकी मदद करता था। जरा आप गौर करें कि जब हम अपने सप्तऋषियों को भूल गए आज, क्योंकि सब क्योंकि पंचमी, ऋषि पंचमी को किसी कथाकार ने, किसी आचार्य ने, किसी वक्ता ने, किसी गणमान्य नेता ने, गणमान्य व्यक्ति ने उनको याद नहीं किया, तो इसका मतलब हम विस्मृत हो रहे हैं, हम उनको याद नहीं कर रहे हैं। तो यही अगर हमने अपने पूर्वजों को याद नहीं किया तो हम एक ये भी एक प्रथा चालू कर देंगे कि जैसे दूसरे लोग टोकते हैं तो आपने पूजा करना ही बंद कर दिया। अरे भाई, प्राकृतिक पूजा करिए, नहीं पैसा खर्च करिए, नहीं गया जा पाए कोई बात नहीं, जब समय मिले तब जाइए, जब आपके पास समृद्धि हो या आप नहीं जाना चाह रहे हैं, अरे प्रकृति पूजा तो करिए, जल अर्पण तो करिए पेड़ पौधों में, प्रकृति को तो मजबूत करिए। अरे आप दुनिया के नायक हैं प्रकृति के मामले में, आप नहीं समझ पा रहे हैं, आप दुनिया के मामले में नायक हैं। प्रत्येक भारतीय नागरिक नागरिक नायक है। प्रकृति, पर्यावरण और जलवायु संरक्षण का जितना अच्छा एक नागरिक के रूप में, एक व्यक्ति के रूप में जितना अच्छा संरक्षण व संवर्धन भारतीय करते हैं, दुनिया में कोई समाज का व्यक्ति नहीं करता। आप सर्वे कर लीजिए। आज के आधुनिक अंतरिक्ष वैज्ञानिक भी वो रहस्य नहीं ढूंढ पाए जो हमारे ऋषियों ने हजारों साल पहले उपनिषदों में लिख दिए थे। ये बात पहले ही सिद्ध थी कि ये सप्तऋषि साल में दो ही बार अपना आकाशमंडल में चमकते हैं और इनका निर्धारित समय होता है। तो और वही बात आज परीक्षण से निकल के भी आई है, कोई अलग बात निकल के नहीं आई। तो उसी तरह से जो पक्ष जो चल रहा है ये भी एकदम वैज्ञानिक और खगोलीय दृष्टिकोण पर है, आधारित है। अब मैं आपको उन पुण्यमयी सप्तऋषियों के नाम बता दें। पहले श्री कश्यप ऋषि, दूसरे श्री अत्रि जी, तीसरे वशिष्ठ जी, चौथे विश्वामित्र जी, पांचवें गौतम जी, छठवें जमदग्नि जी और सातवें भारद्वाज जी। इन सबने ऐसे ऐसे आविष्कार किए जिनसे मानव कल्याण हुआ, जगत का कल्याण हुआ। इसीलिए ये सप्तऋषि मंडल के रूप में आच्छादित किए गए हैं। सम्मान इनको हमारे देव लोगों के द्वारा, देवताओं के द्वारा दिया गया है। पितृ विसर्जन की क्रिया एक आडंबर या पाखंड और वो नहीं है, बल्कि ये एक समृद्ध समाज की, एक समृद्ध संस्कृति का सबसे बड़ा एक संस्कार है और इस संस्कार को करना चाहिए, अपनी अगली पीढ़ी बच्चों बच्चों को बताना चाहिए और प्रकृति से जोड़ना चाहिए इसको। देखिए, आप जल में जौ का अर्पण करते हैं, तिल का अर्पण करते हैं, उससे जल शुद्ध होता है। जल और वायु दो चीज़ों को शुद्ध रखना प्रत्येक नागरिक का दायित्व है। इसको करोगे कैसे? अरे भाई, किसी जानवर को अगर आप काटोगे और उसकी खाल को अगर जल में डाल दोगे तो क्या होगा? उसका परिणाम मालूम है आपको? और यही दुनिया में आज हो रहा है। हैं? अरे आप जो अच्छा कार्य कर रहे हो, आप उसी कार्य को करो ना। आपके जो पूर्वज करते आए हैं श्रेष्ठ कार्य, सृष्टि की, प्रकृति की रक्षा के लिए आप समर्पित हो, आप उस कार्य को करिए। पूर्वजों ने दूरदर्शिता से बहुत ही श्रेष्ठ और बहुत ही महत्वपूर्ण परिश्रम करके इस दुनिया को सुंदर बनाया है और सुंदर बनाने का प्रयास किया है। और वे वो भी हर संस्कार सनातनी प्रकृति के उत्थान और प्रकृति के प्रगति और विकास से जोड़ दिए हैं। आज समस्त दुनिया जलवायु परिवर्तन की महाभीषण समस्या का सामना करने वाली है। आप ये समझिए कि सारे समाचार आप लोगों को मालूम नहीं पड़ते, प्रकृति की बहुत बड़ी दुर्गति चल रही। पूरा यूरोप में इस समय भीषण मतलब सूखा पड़ा हुआ है। पाकिस्तान पूरा डूब रहा है। क्यों? क्योंकि प्रकृति परिवर्तन और पेड़ पौधों के साथ खिलवाड़ हुआ है। तो जितने भी हमारे त्यौहार हैं पूर्वजों ने उनको प्रकृति से जोड़ा है, तो आपको भी प्रकृति से जुड़ना है। इस महान संस्कृति को तथा इन संस्कारों को पूरी दुनिया में जन जन में फैलाना है, जिससे प्रकृति, पर्यावरण और जलवायु संरक्षण संवर्धन का की जागरूकता व चेतना जन जन में व्याप्त हो सके पूरे विश्व में, तभी ये पृथ्वी सुंदर बनेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल से अवश्य जुड़े रहें और हमारा उत्साहवर्धन हेतु कमेंट करें, साथ ही सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद, धन्यवाद।